दोस्तो इस वीडिए में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने कंप्यूटर से ओनलाइन फॉर्म कैसे भरें अगर आपको exam बढ़ना चाहते हैं, किसी job का फॉर्म बढ़ना चाहते हैं तो कैसे आप form भर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में पूरा डीटेल में बताने वाला हूँ और कोई form भनने के लिए क्या क्या जरूरी चीजे लगती हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा तो चले बिना time waste के वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने laptop या computer में आ जाना है और आपको internet connect कर लेना है इसके बाद आपको कोई से भी एक browser open कर लेना है आपको trusted browser ही open की जगा जैसे कि Chrome, Mozilla Firefox या फिर Microsoft Edge आपके laptop में कोई ना कोई browser जरूर होगा तो मेरे पास Chrome browser है मैंने Chrome को open कर लिया है अब यहाँ पर आपको search करना है सरकारी result अब देखे आपके सामने सबसे पहली एक website आएगी सरकारी result.com करके यह एक बहुत बड़ी और trusted website है जहाँ पर आप किसी भी government job के results और form भर सकते हैं, results देख सकते हैं तो आपको इसको click करके open करना है यहाँ पर आपको government job से related बहुत सारे प्रकार के आपको सुविधाय मिलती है यहाँ पर आप admit card प्रिंट कर सकते हैं और answer key देख सकते हैं, syllabus डाउलोड कर सकते हैं, job vacancy देख सकते हैं तो चलिए हम लोग देखने वाले form कैसे बढ़ते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर scroll करके नीचे आना है अब देखें यहाँ पर तीन category दिखा रहा है, एक है result, दूसरा है admit card और तीसरा है latest jobs तो यहाँ पर देखें latest job लिखा हुआ है, इसमें से आपको जो भी form भनना है वो आप select कर लिजे, यहाँ पर मैं scroll करता हूँ थोड़ा, यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रकार के jobs मिल जाएंगे यहाँ पर देखें एक है seated July 24 online form, तो इसको मैं select कर लेता हूँ, नीचे देखें आपको answer keys, syllabus, admission, certificate, verification और भी बहुत सारे प्रकार के सुवधाएं मिलती हैं तो यहाँ पर मैं seated पर click कर लेता हूँ और हम लोग seated का form भरेंगे, जैसे आप job select करेंगे, तो यहाँ पर उसका post का नाम आ जाएगा, उसके बाद post का date आ जाएगा, timing आ जाएगा, उसके बारे में sort में आपको description मिल जाएगा, कि यह job किस प्रकार का है, उसके बाद यहाँ प आपको और भी बहुत सारे details मिलेंगी, लेकिन जो लोग इस job में apply कर रहे हैं, उसके अच्छी से पता होंगी, तो अब देखें यहाँ पर जब आप नीचे आएगे, यहाँ पर आपको इनके mobile apps में मिल जाएगे, इनके groups में मिल जाएगे, आप चाहें तो join कर सकते हैं, अब direct सरकारी website पर आ जाएगे, अब यहाँ पर आपको form भरना है, अगर आपने form पहले से भरा है, तो यहाँ पर आप sign in कर सकते हैं, अपना information डाल कर, अगर आपको new registration करना है, तो यहाँ देखें new registration का option है, यहाँ पर आपको click करना है, अब देखें यहाँ पर registration page open हो जागा, अब registration करने के लिए total तीन step होते हैं registration application form उसके बाद fees payment तो पहले step में देखे यहाँ पर कुछ आपको भरना नहीं है यहाँ पर scroll करके नीचे आई यहाँ पर आपको click करना है I have downloaded information bulletin और यह जो terms and condition है इसको आप accept कर लिजे click here to proceed पर click कर दीजे अब आप इस वाले page पर आजाएंगे second step पर आजाएंगे अब यहाँ पर आपको candidate name father name, mother name, अपना birth date, सही वाला birth date डालना है gender डालना है, identity type डालना है और आपका identity number या फिर आधार number डालना है उसके बाद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे details मांगेगा pin code number, email address यह सब आपको डालना है अब देखें एक form भरते वक्त सबसे जरूरी जो चीजे होती है वो होता email address, mobile number आपका document proof और आपका signature यह चीजे आपके पास होनी चाहिए अब यहाँ पर देखें email address का जो अपसन है इसमें आपको वह email ID डालना है जिसका आपको password पता है जो active है, जो आपके पास है क्योंकि जब आप apply एक बार कर देंगे तो उसी से आपका account ओपन होगा उसी से आप सारा details बाद में चेक कर पाएंगे कि मेरा form accept हुआ या नहीं तो वह email ID आपके पास होना जरूरी है जो आप यहाँ पर डालना है उसका बार मोबाल नंबर भी आप वही वाला डाली है जो आपके पास है क्योंकि इसी पर आपको notification वगरा मिलेगा यह चीज़े आप ध्यान से याद रखेगा और आपको आगे चलके photo अगरा का भी काम लगेगा और देखें यहाँ पर password भी चूज करने को बोला है तो आपको अपना एक password बनाना होगा जब आप form भरेंगे तो उसका एक password बनेगा बाद में जब भी आप अपना form का status देखना चाहेंगे तो अपना email ID और password डाल कर आप login करके देख सकेंगे कि मेरा form एकसेप्ट हुआ या नहीं जो भी details होगी आप सब वहाँ पर देख पाएंगे तो password जो भी आप डाले उसको भी आप note करके रखिएगा जब आप सारा details एंटर कर देंगे उसके बाद नीचे आपको option मिलेगा submit का तो आपको submit पर click कर देना है फिलाल मैं इस form को नहीं भरने वाला हूँ क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं है तो जब आप सारा details डालनेंगे फिर आपको submit पर click कर देना है last में जाकर आपको fees payment करनी होगी तो fees payment के लिए आप कोई भी तरीका यूज़ कर सकते है UPI भी यूज़ कर सकते है net banking यूज़ कर सकते है आपको बहुत सारे तरीके मिल जाएंगे और हाँ एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया form में आपको signature भी लगता और photo भी लगता है तो photo का size कम से कम 50KB से जादा नहीं होना चाहिए और जो आप signature अपलोट करेंगे उसका भी size लगवक 50KB के ही around होना चाहिए तो बहुत सारे लोगों को problem होती है कि photo का size कैसे कम करे तो इस पर मैंने एक already video बनाया हुआ है जाकर आप देख सकते हैं चलिए मैं यहाँ पर भी आपको बता दीता हूँ यहाँ पर मैं नया tab open कर लेता हूँ आपको search करना है resize photo ओके resize photo करके आप enter कर दीजे अब यहाँ पर देखे आपको एक website मिलेगी image resizer इसको मैं open कर लेता हूँ यहाँ पर देखे बहुत ही simple सी website है यहाँ पर आपको select image पर click कर देना है और आपको अपना photo select कर लेना है जिसका आप size कम करना चाते हैं तो यहाँ पर मैं यह photo ले लेता हूँ अब देखे यहाँ पर इस photo का size दिखा रहा है अब आप इसको जितना kb करना चाते हैं उतना आप कर सकते हैं यहाँ पर देखे width और height दिया हुआ है इसको आप कम ज़्यादा करेंगे तो आपके photo का size कम हो जाएगा यहाँ पर नीचे एक option है target file size इस पर क्लिक कीजे यहाँ पर आप डाल दीजे target 50KB जितना KB की जरुवत है उतना आप यहाँ पर डाल दीजे तो यहाँ पर देख सकते हैं पहले हमारे photo का size था 9.76MB अब यहाँ पर जो output निकल कर आया है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका size दिखा रहा है 18.36KB तो यहाँ आपको download image पर क्लिक कर देना है अब देखें image download हो चुका है इसको हम open करते हैं तो यहाँ देखें यह photo हमने resize कर लिया है यह देखें यह काफी छोटा हो गया है क्योंकि इसकी size काफी अतक कम हो चुकी है तो आपको जितने size की जरूवत होगी उतना आप यहाँ से resize कर लिजेगा उसके बाद आपको चले जाना है अपने form में जहाँ भी आप form भर रहे हैं उस पर चले जाना है वहाँ पर आपको upload photo upload signature पर क्लिक करके उसको upload कर दिना है फिर आपको अपने form को submit कर दिना है एक बार आपका form submit हो जाए तो वो वहाँ पर जाएगा उसके बाद वो checking होगा और checking होने के बाद आप चाहत उसका status track कर सकते हैं email ID और password डाल के तो बहुत ही easy है online form भरना आप खुद से ही भर सकते हैं अगर आपको कोई और form भरना है job अगरा का form नहीं भरना है तो जो form आपको भरना उसकी website पर चले जाएए वहाँ पर आपको login कर लेना है और आप अपना form भरना start कर दीजिए form में जो details हैं वो आपको अपने हिसाब से ही डालनी पड़ेंगी वो आप किसी के बताने से नहीं डाल पाएंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हूँ वीडियो हलफ लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछ लीजिएगा